हेलो दोस्तों, मैं हूं पंकज, welcome Amroha में आपका एक बार फिर स्वागत है। जैसा कि मैं पिछली वीडियो में यूसीएल के बारे में आपको अपडेट देता आ रहा हूं, उसी प्रकार से आज हम यूसीएल वर्जन को लेके अपडेट दे रहे हैं कि यूसीएल वर्जन के ऊपर लगभग बहुत बड़ा इशू चल रहा है। इशू है कि किसी का वर्जन अभी बहुत सारा ओल्ड चल रहा है, जो चार पाँच महीने पुराना वर्जन है वो चल रहा है, उस पर कार्य कर रहे हैं। और लगभग मैं अपने की बात करूं तो आप देख रहे हैं मेरा ये लास्ट में वन फोर्टी नाइन वन है, तो यह वर्जन लेटेस्ट वर्जन है, इस पर ही इस पर हम बात करेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरा नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मैं बात कर रहा था यूसीएल वर्जन को लेकर, तो यूसीएल वर्जन को लेकर यूआईडीएआई ने एक नोटिस जारी किया है। नोटिस में कहा है कि जो एक सौ उनचास या एक सौ सैंतालीस मतलब वन फोर्टी नाइन या वन फोर्टी सेवन डैश माइनस जो वन करके है, जो उससे नीचे सभी वर्जन को जो है निरस्त कर दिया गया है। अगर आपका यह वर्जन है तो आप उसे अनइंस्टॉल करके या अपग्रेड करने की कोशिश करें, अपने डिस्ट्रिक्ट टीम से या स्टेट टीम से संपर्क करने के बाद उसे अपग्रेड कराएं। तो ये नोटिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं आ गया हूँ अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर। ये नोटिफिकेशन है जो मुझे व्हाट्सएप माध्यम से मेरे जो डिस्ट्रिक्ट का जो ग्रुप है उसमें हमारे जो ज़िले को देखते हैं उन्होंने ये सेंड किया है। आप देखिए नोट ये लिखा हुआ है U I D I notification E C M P client version by twenty five March two thousand twenty two को लेकर है। इसमें लिखा है dear sir madam, we are going to revoke all below mention E C M P client version twenty five March two thousand twenty two E O D, hence we are the keep system with a good internet connection. अगर कह रहे हैं कि अगर अपना इंटरनेट इंटरनेट कनेक्शन अच्छी स्पीड पर होगा तो आपका ये अपडेट हो जाएगा। इफ़ यू अपलोडेड पैकेट, जो आपके पेंडिंग अपलोडेड पैकेट है वो करिए, will be the upload successful today itself, please ensure the client upgrade to latest version. आपका जो लेटेस्ट वर्जन है वो एक सौ उनचास वन होना चाहिए। तो आप देख रहे हैं below client version will be the revoked, मतलब नीचे जो वर्जन दिए हैं वो सारे वर्जन को निरस्त कर दिया गया है। और नीचे नोटिस में कहा है, जो नोट संकेत करके है, kindly inform E A S operator that the E C M P window full installation एक सौ सैंतालीस वर्जन को आप या वन फोर्टी सेवन जो आपका वर्जन है उसे वो इनके सिस्टम पर, इनकी वेबसाइट पर या सिस्टम पर अवेलेबल है।
उसे आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करें और आपका यह वर्जन अपग्रेड हो जाएगा। उन्होंने बताया वन फोर्टी सेवन जो इसका वर्जन है पॉइंट वन, ये इनके इन पर अवेलेबल है। जो मेरे पास एक ग्रुप है state state UCL official group है, उसमें भी नोटिफिकेशन में देखो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए ये इन्होंने लगभग इक्कीस वो नोटिफिकेशन 25 मार्च को इशू हुआ था, तो ये वर्जन इन्होंने पहले से ही लॉन्च कर लिया था। आप देख रहे हैं ये वर्जन ऑफिशियल ग्रुप में है। तो इनका कहना है कि जो न्यू सीएससी संचालक ऑपरेटर हैं और वो यूसीएल का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से जाके इसे इंस्टॉल करें। एक सौ सैंतालीस वर्जन ये न्यू वर्जन है और <clears throat> जैसे ही आप इसे इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करने के बाद ये ऑटोमेटिकली वन फोर्टी नाइन वन पर चला जाएगा, जो कि अभी लेटेस्ट अपग्रेड वर्जन है। और इसमें ये भी बताया गया, कल हमारी डिस्ट्रिक्ट टीम ने इस पर हमें मीटिंग भी ली थी और मीटिंग में यही बताया गया था, जो लगभग सभी लोग उसमें शामिल थे। उसमें शामिल होने के बाद सबसे अटेंडेंस अटेंडेंस के साथ साथ उनका वर्जन पूछा गया, तो जिनके वर्जन 149 से कम थे उनके सभी को नोट किया गया और उनसे कहा गया कि आपका सॉफ्टवेयर री इंस्टॉल करके आपकी मशीन को डी रजिस्टर्ड करा के रजिस्टर्ड कराई जाएगी, क्योंकि आपको इन वर्जन पर वर्क नहीं करना है, आपको 149 पर ही वर्क करना है, क्योंकि ये इन पर वर्क करने से हो सकता है आपको सस्पेंडेड किया जा सकता है या आपको ब्लैक लिस्टेड किया जा सकता है, क्योंकि इन वर्जन में उनका कोई इशू आया होगा या फिर कोई सीक्रेट जानकारी लीक होने की चांसेस होंगे, जिसके कारण ये सारे वर्जन को जो है रिवोक कर दिया गया है। तो आप इसी तरीके से एक सौ सैंतालीस से एक सौ उनचास वर्जन अगर नहीं हो पा रहा है तो आप ओटीए को रिफ्रेश करें, अगर तब भी आप नहीं हो रहा है तो आप स्टेट टीम या अपनी डिस्ट्रिक्ट टीम को संपर्क करें और अपनी अपनी मशीन को डी रजिस्टर्ड करा के फिर से रजिस्टर्ड कराएं। तो आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।